हालो डियर मदर्स और पैरेंट्स डिवाइन बेबी सौर में आपका स्वागत है आप कंसीव करना चाहते है और आप बहुत सारे प्रोब्लेम्स से घेरे हुए है तो ये वीडियो आपके लिए ही है आप कहीं दिनों और महिनों से कंसीव करने की कोशिश कर रहे है फिर भी आपको समझ में ही नहीं आ रहा है कौन से ट्रीक फोटों करू और कौन से टिप्स को फोलो करू क्या करू कैसे करू जिसे जल्दी से कंसी हो जाए तो इस वीडियो में बताइगई बातों से आप बहुत ही आसानी से समझ पाएगे कि आपको एक महिने के अंदर कंसिव करने क लिए क्या क्या करना चाहिए यहां पर दी गई टिप्स बहुत ही आसान और घरेलू है जिसे फोलो करने से आपको बहुत ही आसान इसे गर पिठाएरने के चांस वड़ जाएंगे अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो आये चांते है कि ये दो चीजे क्या है उसे कैसे खाना है कब खाना है किस तरह से खाना है कि हमें बहुत आसानी से कंसे हो जाए बहुत सारे ऐसे first pregnancy symptoms होते हैं ज्यादातर मदर्स को जिसको कंसिम नहीं हुआ है और जिसे अभी तक pregnancy नहीं रुकी है लेकिन period से पहले हमेशा से ही ज अब स्टार्ट हुई है यह प्रॉब्लेम और ज्यादा एज के कारण यह प्रॉब्लेम हुई है तो यह सारी प्रॉब्लेम्स को period से पहले pregnancy जैसे symptoms आने लगते हैं शरीर में जैसे कि weakness फिल होना, vomiting के feeling आना, nocea, breast tenderness, cramping आता है और periods के symptoms जैसे डिप्रेशन, पेन, मूर स्विंग इत्यादी होता है जिसे हम PMS कहते है बॉडी में PMS की प्रॉब्लेम की वज़े से ये सारा हमें फेस करना पड़ता है आज इस PMS को ठिक करने के लिए और जल्द ही कंसिव करने के लिए हम आपको एक जादूई तरीका बताते है येस ये कॉंबिनेशन फूड है अंजीर और किस्मिस का यानि की लिलवा द्राख्ष और फीग का फीग और किश्मिश ये जादूई कॉंबिनेशन आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है क्योंकि किश्मिश जो है वो आपके पेट रिलेटेड इश्यू को दूर करता है डाइजिस रिलेटेड इश्यू को भी दूर करता है किश्मिश में बहुत अच्छा न्यूट्रिशन भी होता है जो कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लेम को भी दूर करता है और बहुत अच्छा फाइबर भी किश्मिश में पाया जाता है और जहां तक बात करते हैं फिक की यानि की अंजीर की तो इनको तो फर्टिलिटी बॉम कहा गया है इसका बहुत ज्यादा इफेक्ट है पीए में इसको दूर करने के लिए और फर्टिलिटी को बॉस्ट करने के लिए तो अभी उनको लेना कैसा है उसका तरीके कैसे है वो आपको मैं बताऊंगी सबसे पहले हम जानेंगे कि फिक यानि की अंजीर के अंदर ऐसा क्या होता है जिसे हमको इतना ज्यादा बेनिफिट हुमिलता है फिक के अंदर बहुत ही अच्छी मातरा में नुट्रिशन्स और विटामिन्स होते है जैसे कि विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K और विटामिन B उसके साथ पोटेशियम, मैगनेशियम, जींक, कॉपर, मैंगनीस और आयन भी मोजुद होता है इसके साथ इसमें कैलरी भी होती है, प्रोटीन होता है, फैट होता है और कार्बो हाइडरेट भी रहते है बहुत सारा इसमें फाइबर भी होता है, जो प्रेगनेंसी रिलेटेड और फर्टिलिटी रिलेटेड इस्यूस को दूर करता है अंजीर में इनके साथ बहुत मात्रा में कैलरी और प्रोटीन होता है जो fertility को बढ़ाने में बहुत ही helpful होता है इसके साथ इन में बहुत सारे elements होता है जो fertility के लिए बहुत जरूरी है चाहे वो PCOD हो, ovaries में cyst हो, fibroid हो और tube block हो और जिसे बार-बार miscarish हो जाता हो और pregnancy symptoms है बट pregnancy रुक नहीं रही है तो इन सारी चीजों में आराम देने वाला है ये fig अगर आपके family में teenager girls है और ऐसा कोई है जिसे period से पहले ही ये सारे problem हो तो आप ये नुसका उससे बता सकते है जिसे अपनाने से बहुत आराम मिलेगा हमारा जो body है वो तीन प्रकार की प्रकृती से बना हुआ होता है वात, पीत और कफ fig जो है वो वात और पीत दोनों को control करता है अगर शरीर में वात और पीत का balance हो जाता है तो conceive करने में बहुत ही आसानी हो जाती है तो अब हम ये जानते है कि इस combination को हमें कैसे use में लेना है तो friends आपको एक मिट्टी का बरतन लेना है मिट्टी की कुलहडी भी ले सकते है आपको हर रात तीन से चार अंजीर और दस से बार किश्मिश लेनी है किश्मिश कौन सी लेनी है तो हम आपको बताना चाहते है कि किश्मिश जितना dark color की हो वो ही आपको लेनी है और वो ही ज्यादा बैतर रहेगी जिसको हम मौनिक का कहते है तो वह बहुत ही अच्छा होगा अगर आप इस प्रकार की किश्मिश लेते है इन दोनों चीजों को अच्छे से वाश करना है और थोड़े पानी में सोक करना है ओवरनाइट इसे रखना है और मौर्निंग में आपको इसे खा लेना है जो भी पानी में आपने इसे सोक किया है ये पानी भी आपको पी लेना है तो ये आपको खाली पेट करना है और ये नुस्का आपको 30 days तक अपनाना है अगर आप एक महिने तक ऐसा निरंतर करते है तो इनके फाइदे आप खुद ही देख पाएंगे कि कितने अच्छे होते है और हो सकता है कि आपको एक महिने के अंदर ही good news मिल जाए तो इस प्रकार आप फीग और किश्मिश का combination करके अपनी fertility को boost करके थोड़े ही समय में consume कर सकते है I hope आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा धन्यवाद